हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्लास टू के हिंदी पढ़ेंगे। प्रीवियस क्लास में हम उसके एक चैप्टर पढ़े थे भारत के कोने कोने से। आज हम उसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। भारत के कोने कोने से आपको क्या करना है, इस कविता को पूरा याद करके आना है। यहाँ पे कुछ शब्दों का अर्थ दिया गया है, जैसे उमंग उमंग मतलब मौज व मस्ती व खुशी, मौज मस्ती व खुशी। हिमगिरी, हिमालय पर्वत, आग, प्रेम, संगम, दो नदियों का मिलन का स्थल। संदेशा मतलब समाचार व खबर। अरुणाई मतलब लाली। राग राग की मतलब है स्वर के धुन। निर्मल मतलब मल रहित, स्वच्छ, पवित्र। ये है क्वेश्चन आंसर। आपको ये क्वेश्चन आंसर आपके नोट्स में करनी है। देखो बताओ, ये भी लिखना है आपको नोट में। राजस्थान भारत के किस भाग में है? राजस्थान भारत के किस भाग में है? पश्चिम भाग में। राजस्थान भारत के पश्चिम भाग में है। क्या लिखोगे? राजस्थान भारत के पश्चिम भाग में है। किन नदियों के संगम का पानी अत्यंत पवित्र माना जाता है? किन नदियों के संगम का पानी को अत्यंत पवित्र माना जाता है? गंगा और यमुना। गंगा और यमुना नदी के संगम के पानी को अत्यंत पवित्र माना जाता है। फुल सेंटेंस में लिखना है। बच्चे क्या कर दिखाना चाहते हैं? बच्चे अपने देश के नाम को रोशन कर दिखाना चाहते हैं। बच्चे क्या कर दिखाना चाहते हैं? बच्चे अपने देश के नाम को रोशन कर दिखाना चाहते हैं। और देखो पंक्तियां पूरी करो। भारत के कोने कोने से हम सब बच्चे आए हैं, नई उमंग आशाओं का हम संदेशा लाए हैं। इस तरह इस कविता को पूरा करनी है। उसके बाद देखो पढ़ो और लिखो। यह जो रेड कलर बॉक्स है, इस बॉक्स में जो भी वर्ड दिया गया है उसको आप पढ़ना है। जैसे निर्मल, निर्झर, अरुण, तरुण, किरण, उमंगो, आशाओ, गंगा, संगम, ऊंचा। इस तरह इसको पढ़ना है और नोट्स में लिखना है। रिक्त स्थान में का या की भरो। यहाँ पे देखो खाली जगह दिया गया है, यहाँ पे का या की का भरना है। जैसे हिमगिरी डैश ऊंचाई, क्या होगा? हिमगिरी की।
हिमगिरी की ऊंचाई, सागर की गहराई, संगम का पानी, आशाओं का संदेश। यहाँ पे लिखोगे ऐसे, संगम का पानी, आशाओं का संदेश। और लास्ट नंबर देखो, थ्री नंबर, इस कविता को गाकर सुनाओ। आपको क्या करना है, जो कविता है हमारी भारत के कोने कोने से, ये कविता को आपको गाकर सुनाना है। पूरा कविता याद करके आओगे।